Hello friends, welcome to Grewal Tutorial. आज मैं आपको B Ed first year paper two contemporary India and education का नेक्स्ट पार्ट करा रही हूँ। इस पार्ट के अंदर हम फंडामेंटल राइट का नेक्स्ट पार्ट कर रहे हैं और इसके अंदर हम articles के बारे में स्टडी कर रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। लास्ट पार्ट के अंदर हमने आर्टिकल 12 टू 18 के बारे में स्टडी किया था। इस पार्ट के अंदर हम आर्टिकल 19 टू 22 के बारे में स्टडी करेंगे, जो कि हमारे राइट टू फ्रीडम है। आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा आर्टिकल 19 है। आर्टिकल 19 guarantees six freedom in nature of civil right, यानी कि ये हमें नागरिक अधिकार जो हैं उनमें छः फ्रीडम देता है, यानी कि छः स्वतंत्रता इसके अंदर देने की गारंटी करता है। Which are available only to the citizen of India, जो कि सिर्फ जो है इंडिया के सिटीज़न हैं, यानी कि जो इंडिया के नागरिक हैं उनके लिए ही अवेलेबल हैं। These include the freedom of speech, जिसके अंदर ये ये अब छः हमारी फ्रीडम है, स्वतंत्रता है, वो इंक्लूड है। पहली है हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी कि बोलने की। नेक्स्ट हमारा आता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, यानी कि अपने आप को अभिव्यक्त करने की, अपने आप को बताने की। Next one is freedom of assembly without arms, यानी कि हमें बिना हथियारों के हम क्या है, कोई भी सभा वगैरह जो हमारी होती हैं हम वो कर सकते हैं। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, यानी कि संघ की स्वतंत्रता, जैसे कि हमारी छोटी छोटी एसोसिएशंस होती हैं, हमें उनको बनाने की और उनमें रहने की स्वतंत्रता दी गई है। नेक्स्ट आता है freedom of movement through the territory of our country, यानी कि हमें आज़ादी है, हम कहीं पर भी घूम सकते हैं, हमारी जितनी भी इंडिया की टेरिटरी है, बाउंड्री है, वहाँ तक हम कहीं पर भी आ जा सकते हैं। Next one is freedom to reside and settle in any part of the country of India, यानी कि हमें ये भी आज़ादी है, स्वतंत्रता दी गई है कि हम कहीं पर भी अपनी कंट्री के अंदर, इंडिया के अंदर रह सकते हैं। And the freedom to practice any profession, यानी कि हम कोई भी काम कर सकते हैं, हमें इसकी भी स्वतंत्रता दी गई है। Next one is all this freedom are subject to reasonable restriction that may be imposed on them by the state, यानी कि जो भी हमारी फ्रीडम है उनके ऊपर स्टेट जो है कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है, जैसे कि हमें आर्टिकल 19 के अंदर कुछ लिस्ट बनाई गई है, उसमें बताया गया है। Next one is right to information. ये जो राइट टू इंफॉर्मेशन का स्टेटस है ये एक फंडामेंटल कैटेगरी के अंदर डाला गया। आर्टिकल 19(1 के अंदर इसको डाला गया है Constitution के, जो कि 2005 के अंदर ऐड किया गया। Article 19(1 under which every citizen has the freedom to speech and expression and the right to know how the government works, what role it play and its functions are and so on. यानी कि हर इंसान को अधिकार है, यानी कि जो भी नागरिक है, सिटीज़न है इंडिया का, उसको अधिकार दिया गया है कि किस तरीके से गवर्नमेंट काम कर रही है, क्या उनके रोल रहेंगे, किस फंक्शंस के ऊपर वो वर्क करती है और क्या-क्या इस तरीके के काम जो है राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत हमें पता लग सकते हैं। जैसे कि कोई भी अगर कुछ प्रोसेस किया जा रहा है और वो अगर आपके अगेंस्ट है तो आपको राइट दिया गया है कि आप पूरी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट से उसके बारे में ले सकते हैं। Next one is article 20। No one can be awarded punishment which is more than what the law of land prescribed at the time of commission of the crime. यानी कि हमारा आर्टिकल 20 ये कहता है कि किसी को भी ज़्यादा पनिशमेंट नहीं दी जा सकती उसके अपराध के लिए जो कि हमने लॉ के अंदर लिखा है, उससे ज़्यादा किसी को भी पनिशमेंट नहीं दी जा सकती। नेक्स्ट हमारा आता है आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 डिक्लेयर करता है that no citizen can be denied his life and liberty except by due process of law. It means कि अगर कोई भी जो सिटीज़न है हमारा, उसको जितनी भी स्वतंत्रता या जीवन की आज़ादी दी गई है उससे कभी भी उसको वंचित नहीं किया जा सकता अनलेस वो किसी लॉ के कानून की किसी प्रक्रिया के अंदर शामिल ना हो। This means that a person's life and personal liberty can be disputed only if that person has committed a crime. यानी कि अगर किसी ने कोई गुनाह किया है, अपराध किया है, सिर्फ उसी केस में उसका जीवन और उसकी पर्सनल लिबर्टी यानी कि स्वतंत्रता, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के ऊपर जो भी विवाद हो सकता है, यानी कि वो लॉ के अकॉर्डिंग उसके, जैसे कि किसी को कहा जाता है कि आप जैसे कि कुछ उसने क्राइम किया उसको रिस्ट्रिक्शन लगा दी जाती है कि आप जो है इंडिया से बाहर नहीं जा सकते या आप जो इस स्टेट से बाहर नहीं जा सकते, तो वो सिर्फ उसी केस में किया जा सकता है अगर उसने कोई क्राइम किया हो। Next one is article 22, protection against the arrest and detention in certain cases. कुछ केसेस के अंदर जो है गिरफ्तारी या निरोध है उसके खिलाफ जो है सुरक्षा प्रोवाइड की गई है हमारे आर्टिकल 22 के अंदर। किसी भी पर्सन को अरेस्ट नहीं किया जा सकता उसको बिना इन्फॉर्म किए, और एज सुन एज में भी अगर उसको कर भी लिया जाता है किसी टाइम पर तो उसको अधिकार दिया गया है कि वो अपना खुद का एक लीगल पेटिशनर अपनी चॉइस का चूज़ कर सकता है अपने आप को बचाने के लिए। ये हमारा आर्टिकल 22 कहता है। अगर आपको इन articles को डीपली स्टडी करना है कि आर्टिकल 22 में जैसे कि कोई एग्जाम्पल वगैरह आपको करने हैं या फिर कुछ डीपली आपको इनके बारे में स्टडी करना है तो आप जो है किसी भी मीडिया का यूज़ करके आप स्टडी कर सकते हैं। साथ के साथ आप बुक्स वगैरह से भी स्टडी कर सकते हैं।
लेकिन हमारे जो बीएड के अंदर अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपसे सिर्फ यही पूछा जाएगा कि Fundamental rights के बारे में बताएं, यानी कि आपको हर आर्टिकल, आर्टिकल 12 से लेके 32 तक आपको एक्सप्लेन करने होंगे अगर आपसे Fundamental rights के बारे में पूछा जाता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपका कोई डाउट है तो वो भी आप कमेंट में ज़रूर पूछें। ज-, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And thanks for watching.